हेलो एवरीवन, मेरा नाम है डॉक्टर सलीम और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल healthy hamesha. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोलेस्ट्रॉल के बारे में, जहां मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसे असरदार उपाय और कुछ ऐसे आसान टिप्स जिसकी मदद से आप बिना किसी मेडिसिन के नैचुरली अपना कोलेस्ट्रॉल घटा सकते हैं। अपनी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल को कैसे कम करना है ये जानने से पहले आइए जान लें कि आखिर कोलेस्ट्रॉल होता क्या है, आखिर ये हमारी बॉडी में आता कहाँ से है, बनता कहाँ पे है और इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। क्या ये वाकई में इतना बुरा है जितना हम इसे समझते हैं? देखिए, कोलेस्ट्रॉल जो है ये बनता है हमारे लीवर के अंदर। हमारा लीवर जो है वो कोलेस्ट्रॉल को बनाता है और ये कोलेस्ट्रॉल जो है हमारी बॉडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नेचर ने हमारी बॉडी में जो कोलेस्ट्रॉल को बनाया है उसका कुछ अपना मकसद है। कोलेस्ट्रॉल जो होता है ये हमारी बॉडी की जो सेल वॉल्स होती हैं उनको इलास्टिक बनाता है, उनको लचीला बनाता है या नरम बनाता है। इसके साथ साथ बॉडी के मेटाबॉलिज्म के लिए बहुत सारे ऐसे हार्मोन्स होते हैं जिनके बनाने के लिए कोलेस्ट्रॉल की ज़रूरत पड़ती है। तो कोलेस्ट्रॉल ऐसा नहीं है कि बहुत बुरा है, कोलेस्ट्रॉल की अपनी एक अलग इंपॉर्टेंस है, लेकिन हाँ, अगर ये कोलेस्ट्रॉल हद से ज़्यादा बढ़ जाए तो डेफिनेटली आपकी सेहत के लिए और स्पेसिफिकली आपकी हार्ट हेल्थ के लिए ये बहुत ही ज़्यादा घातक हो सकता है। फैट की ही तरह जो कोलेस्ट्रॉल होता है ये भी वाटर सॉल्यूबल नहीं होता है, तो इसको हमारी बॉडी में सर्कुलेट करने के लिए कुछ ऐसे स्पेसिफिक मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनकी ज़रूरत पड़ती है। ये मॉलिक्यूल्स कहलाते हैं लाइपोप्रोटीन्स, और ये लाइपोप्रोटीन्स जो होते हैं बेसिकली ये एक व्हीकल का काम करते हैं, एक गाड़ी का या एक कश्ती का काम करते हैं जिसके अंदर बैठकर जो कोलेस्ट्रॉल होता है वो हमारी पूरी बॉडी के अंदर सर्कुलेट करता है। तो हमारा लीवर सबसे पहले जब कोलेस्ट्रॉल को बनाता है तो वो इसको बाइंड करता है VLDL के साथ। I am sure कि अगर आपने कभी अपना कोलेस्ट्रॉल चेक कराया होगा तो उसमें आपने पढ़ा होगा VLDL, HDL, LDL। आपको लगा होगा ये सब क्या चीज़ है। बेसिकली VLDL का मतलब होता है very low density lipoproteins, LDL का मतलब होता है लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन्स और HDL का मतलब होता है हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन्स। तो सबसे पहले जो हमारा लीवर जब कोलेस्ट्रॉल को बनाता है तो वो इसको बाइंड करता है VLDL के साथ। ये VLDL career का काम करता है और ये पूरी बॉडी में इस कोलेस्ट्रॉल को लेकर सर्कुलेट करता है। जिन जिन सेल्स में कोलेस्ट्रॉल की ज़रूरत है वहाँ पर वो उसको सप्लाई करता है और सप्लाई करने के बाद जो VLDL है वो कन्वर्ट हो जाता है LDL के अंदर, यानी लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन्स के अंदर। इसी तरह एक तीसरी तरह का भी लाइपोप्रोटीन होता है जिसको बोलते हैं HDL। ये होता है हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन। ये जो होता है ये काम करता है रिवर्स ट्रांसपोर्टेशन का, यानी जब आपकी बॉडी में सारी सेल्स ने पूरा कोलेस्ट्रॉल ले लिया, उसके बाद जो कोलेस्ट्रॉल हमारी बॉडी में यानी हमारे ब्लड सर्कुलेशन में बचा उसको ये HDL जो है बाइंड करके वापस लीवर के अंदर लेके जाता है। तो इसकी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है और ये कहीं ना कहीं आपकी बॉडी के लिए, आपके हार्ट हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, हार्ट फ्रेंडली है, क्योंकि ये क्या कर रहा है, ये आपके जो सर्कुलेशन है उसमें से एक्स्ट्रा कोलेस्ट्रॉल को उठाकर वापस लीवर में लेके जा रहा है। तो आपकी बॉडी में प्लैक बनने का, आपकी वेसल्स के अंदर प्लैक बनने का, या कहीं पे थ्रोम्बोसिस होने का या फिर कोलेस्ट्रॉल बढ़ने का ख़तरा कम हो जाता है। इसलिए जब भी कभी हम टारगेट करते हैं अपने कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने का, तो हमारा जो टारगेट होता है, जो हमारा मकसद होता है, वो होता है LDL और VLDL को कम करना और HDL को बढ़ाना। तो चलिए, ये तो हो गई बेसिक सी कुछ जानकारी कोलेस्ट्रॉल के बारे में जिसको आपको जानना ज़रूरी था। अब जानते हैं कुछ एक ऐसे बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स के बारे में, कुछ ऐसे लाइफस्टाइल चेंजेस के बारे में जिनको अपनाने से आप बिना किसी मेडिसिन के अपना कोलेस्ट्रॉल काफ़ी हद तक घटा सकते हैं। और हाँ, जैसा मैंने आपको बताया, हमारा मकसद है LDL और VLDL को घटाना और HDL को बढ़ाना। सबसे पहली और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो है आपको अपनी डाइट में मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स को इंक्रीज़ करना है। जी हाँ, इंक्रीज़ करना है, घटाना नहीं है। देखिए, फैट्स जो होते हैं ये दो तरह के होते हैं, एक होते हैं सैचुरेटेड फैट्स और एक होते हैं अनसैचुरेटेड फैट्स। सैचुरेटेड फैट्स तो वो होते हैं जो घी की शक्ल में होते हैं, यानी जो जम जाते हैं। वहीं अनसैचुरेटेड फैट्स वो होते हैं जो ऑयल की शक्ल में होते हैं, यानी जो नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे जमते नहीं हैं। अनसैचुरेटेड फैट्स में भी दो किस्में होती हैं, एक होती है मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स और एक होता है पॉली अनसैचुरेटेड फैट्स। तो अभी जो मैं बात कर रहा हूँ, ये बात कर रहा हूँ मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स की। मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स जो होते हैं ये आपकी हार्ट हेल्थ के लिए बहुत ही बेहतरीन चीज़ होते हैं। ये मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स जो होते हैं ये पाए जाते हैं ऑलिव्स के अंदर, यानी ऑलिव ऑयल अगर आप यूज़ करते हैं तो उसमें मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स होते हैं। कैनोला ऑयल अगर आप यूज़ कर रहे हैं उसके अंदर होते हैं। इसके अलावा जो नट्स होते हैं जैसे कि बादाम है या फिर चिलगोज़ा है या फिर वॉलनट है या फिर हेज़लनट है, इन चीज़ों के अंदर ये पाए जाते हैं। या इसके अलावा एवोकाडो में भी बहुत ज़्यादा पाया जाता है मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स। तो ये चीज़ें अगर आप अपनी डाइट में इंक्रीज़ करते हैं तो इसका फ़ायदा ये होता है कि जो मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स होते हैं ये आपके LDL को तो घटाते हैं, इसके साथ साथ ही आपके HDL को बढ़ाते भी हैं। तो जैसा मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था, HDL आपकी हार्ट हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत अच्छा होता है। तो अगर आपका LDL घट रहा है और HDL बढ़ रहा है तो इसका मतलब है जो आपका कोलेस्ट्रॉल का प्रोफाइल है वो बहुत ही अच्छा होता जा रहा है। तो इसलिए मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स को मैं कहता हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको आपको अपनी डाइट में बढ़ाना चाहिए। ये एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में बहुत कम लोग बात करते हैं, बहुत कम लोग आपको बताते हैं, लेकिन अगर ये पॉइंट आपने जान लिया और इसको अपनी लाइफ में अडॉप्ट कर लिया तो I am sure कि आपका जो कोलेस्ट्रॉल प्रोफाइल है, जो आपका LDL है, वो बहुत ज़्यादा घट जाएगा और जो आपका HDL है वो बहुत अच्छी तरह हेल्दी वे में बढ़ जाएगा। मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स को आपकी डाइट में इंक्रीज़ करना इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि फॉर एग्जांपल अगर आप मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स को इंक्रीज़ अपनी डाइट में नहीं करते हैं, आप सिर्फ अपनी डाइट में से कोलेस्ट्रॉल को या जो फैट्स हैं, अनसैचुरेटेड फैट्स हैं, उनको घटा देते हैं, तो उससे क्या होगा, आपका LDL तो कम हो जाएगा लेकिन साथ साथ आपका HDL भी घट जाएगा, जो कि आपके लिए अच्छा नहीं होगा। तो इसलिए बेस्ट वे क्या है, अपनी डाइट में आपको मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स को बढ़ाना है और इसका फ़ायदा आपको जो मिलेगा वो एक हेल्दी लिपिड प्रोफाइल की शक्ल में मिलेगा।
अपने बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को घटाने के लिए दूसरी चीज़ जो आपको अपनानी है वो है पॉली अनसैचुरेटेड फैट्स। रिसर्च से ये बात साबित हुई है कि जो लोग अपनी डाइट में रेगुलरली पॉली अनसैचुरेटेड फैट्स को, यानी जो तेल की शक्ल में होते हैं, चाहे वो सनफ्लावर ऑयल हो, चाहे वो सरसों का तेल हो यानी मस्टर्ड ऑयल हो, चाहे वो कोकोनट ऑयल हो, चाहे वो तिल का तेल हो, इस तरह की चीज़ें जो रेगुलरली अपनी डाइट में जो लोग इस्तेमाल करते हैं उन लोगों के अंदर हार्ट प्रॉब्लम्स होने का जो ख़तरा है वो कंपेयर टू those people जो कि सैचुरेटेड फैट्स को यूज़ करते हैं 20% तक कम होता है। इसके साथ साथ रिसर्च से ये भी साबित हुआ है कि जो लोग पॉली अनसैचुरेटेड फैट्स को रेगुलरली यूज़ करते हैं उनके अंदर टाइप 2 डायबिटीज़ होने का ख़तरा भी बहुत ज़्यादा कम होता है। तो दूसरी चीज़ जो आपको करनी है apart from mono unsaturated fats, उसको तो आपको बढ़ाना है, बट आपको इसके साथ साथ अपनी डाइट में जो रेगुलर डाइट में आप यूज़ करते हैं उसमें आपको सैचुरेटेड फैट्स की जगह अनसैचुरेटेड यानी पॉली अनसैचुरेटेड फैट्स को इस्तेमाल करना है। अब जब बात करते हैं पॉली अनसैचुरेटेड फैट्स की, तो उसमें भी एक स्पेसिफिक तरह का फैटी एसिड होता है जिसको हम लोग बोलते हैं ओमेगा 3 फैटी एसिड। ये भी एक गोल्ड माइन है आपकी हार्ट हेल्थ के लिए। तो अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं और आप किसी ऐसे एरिया में रहते हैं जहाँ पर सी फूड आपको ईजिली अवेलेबल है, तो आप सी फूड के थ्रू यानी मछली के थ्रू या क्रैब्स के थ्रू या जो भी आप सी फूड में पसंद करते हैं प्रॉन्स के थ्रू अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। स्पेसिफिकली जो मछलियाँ फैटी होती हैं जैसे कि सैल्मन है, तो उसके अंदर ये ओमेगा 3 फैटी एसिड बहुत ज़्यादा पाया जाता है, उसके थ्रू आप अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। अगर आप नॉन वेजिटेरियन नहीं हैं तो आप कोई सप्लीमेंट इसका यूज़ कर सकते हैं या फिर सीड्स के थ्रू या फिर नट्स के थ्रू आप इसको अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। तो ये ओमेगा 3 फैटी एसिड भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही अच्छी चीज़ है आपकी हार्ट हेल्थ के लिए, इसको भी बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है। और पॉली अनसैचुरेटेड फैट्स को यानी ऑयल्स को जो कि नेचुरल हैं और अनरिफाइंड हैं, जैसे कि सरसों का तेल है या फिर सनफ्लावर ऑयल है या तिल का तेल है या कोकोनट ऑयल है, इन चीज़ों को अपनी डाइट में रेगुलरली यूज़ करना है। ये जो पॉइंट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके कोलेस्ट्रॉल प्रोफाइल को ठीक करने के लिए। अगर आप अपना कोलेस्ट्रॉल घटाना चाहते हैं और अपने कोलेस्ट्रॉल प्रोफाइल को हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आपको ट्रांस फैट्स को बिल्कुल ना करना पड़ेगा। ट्रांस फैट्स क्या होते हैं? ट्रांस फैट्स होते हैं एक तरह के मॉडिफाइड अनसैचुरेटेड फैट्स, यानी जो वेजिटेबल ऑयल्स होते हैं उनको एक प्रोसेस के थ्रू, जिस प्रोसेस को कहते हैं हाइड्रोजनेशन, हम सैचुरेटेड बना देते हैं। तो ये एक प्रोसेस होता है जिसके थ्रू बहुत सारी जो कंपनीज़ हैं जो कि बेकरी प्रोडक्ट्स बनाती हैं या जैम्स या स्प्रेड्स या चीज़ या इस तरह की चीज़ें बनाती हैं, वो इस प्रोसेस को अपनाती हैं जिससे कि उनके जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो ज़्यादा यम्मी या ज़्यादा क्रीमी या ज़्यादा थिक और फ्लफ़ी आपको फील होते हैं। तो इस तरह से बनाए हुए मॉडिफाइड फैट्स जो होते हैं इनको ट्रांस फैट्स बोलते हैं और ये आपकी हार्ट की हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह होते हैं। ट्रांस फैट्स जो होते हैं ये आपके LDL को और VLDL को तो बढ़ाते हैं और आपके HDL को यानी जो अच्छा कोलेस्ट्रॉल है उसको घटाते हैं।
तो ये दो तरह से मार करते हैं। तो आप समझ सकते हैं कितने बुरे हैं और कितने घातक हैं आपकी हार्ट हेल्थ के लिए ये ट्रांसफैट्स। तो अगर आप अपनी हार्ट हेल्थ का ख्याल रखना चाहते हैं, अपने कोलेस्ट्रॉल को घटाना चाहते हैं, तो इस ट्रांसफैट से बिल्कुल बच के रहिए, बिल्कुल ना बोल दीजिए। आजकल गवर्नमेंट्स ने भी बहुत सारे ऐसे रूल्स बना दिए हैं कि जो बेकरी प्रोडक्ट्स हैं या जो भी प्रोसेस्ड फूड्स हैं उसके ऊपर उन्हें लिखना पड़ता है कि ट्रांसफैट्स इसके अंदर है या नहीं है, या अगर है तो कितना है। लेकिन वहाँ पर भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा खेल हो जाता है। एक्चुअली जो रूल है उस रूल के मुताबिक अगर जो भी चीज़ आप खाने की ले रहे हैं, अगर उसमें पर सर्विंग 0.5 ग्राम ट्रांसफैट से कम है तो उसमें आप राउंड फिगर में उसको मेंशन कर सकते हैं। यानी अगर किसी चीज़ में 0.5 ग्राम पर सर्विंग से कम ट्रांसफैट है तो वो उसको ज़ीरो लिख सकते हैं। तो प्रैक्टिकली उसके अंदर ट्रांसफैट है लेकिन उस पर लेबल पे आपको लिखा मिलेगा ज़ीरो ट्रांसफैट। लेकिन गुड न्यूज़ ये है कि अगर आप इससे बचना चाहते हैं तो भी आप जान सकते हैं कि इसके अंदर ट्रांसफैट्स हैं या नहीं है। इसका तरीका ये है कि आप उस लेबल को पूरी तरह पढ़िए और उसमें अगर कहीं पर भी लिखा हुआ है कि इसमें पार्शियली हाइड्रोजिनेटेड वेजिटेबल ऑयल है, that means उसके अंदर ट्रांसफैट अवेलेबल है, तो उससे बचिए और उसको बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करिए। अगर आप अपने ब्लड से VLDL और LDL को कम करना चाहते हैं तो सॉल्यूबल फाइबर भी आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। सॉल्यूबल फाइबर क्या होता है? ये एक अलग तरह का फाइबर होता है, वेजिटेबल फाइबर होता है जो कि वाटर सॉल्यूबल होता है। बट ये हमारा जो पेट है, जो हमारा गट है, ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम है, ये इस सॉल्यूबल फाइबर को डाइजेस्ट नहीं कर पाता। बट हमारे गट के अंदर यानी हमारे पेट और हमारी आंतों के अंदर जो प्रोबायोटिक्स यानी जो बेनिफिशियल बैक्टीरिया होते हैं वो इसको बहुत अच्छी तरह पचा सकते हैं। इनफैक्ट उनके लिए एक बहुत ही न्यूट्रिशियस डाइट होती है ये, और अगर आप अपनी डाइट में ये सॉल्युबल फाइबर इंक्लूड करते हैं तो आपकी जो गट फ्लोरा है वो बहुत ही अच्छी तरह से फ्लरिश करती है और आपके बेनिफिशियल जो बैक्टीरिया हैं, जो हमारे फ्रेंडली बैक्टीरिया हैं, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसका फ़ायदा ये होता है कि जो प्रोबायोटिक्स होते हैं या जो फ्रेंडली बैक्टीरिया हमारी गट में मौजूद होते हैं, ये हमारी बॉडी से, हमारे ब्लड से LDL को और VLDL को कम करने में मददगार होते हैं। इसके साथ साथ अगर आप ऑलरेडी कोलेस्ट्रॉल घटाने की दवाइयाँ ले रहे हैं, आपके डॉक्टर ने आपको प्रेस्क्राइब करी हैं, जिनको हम लोग स्टैटिन्स बोलते हैं, तो सॉल्यूबल फाइबर लेने से उनकी इफिकेसी भी बढ़ जाती है। ये भी रिसर्च से साबित है। सॉल्यूबल फाइबर के बहुत सारे सोर्सेज हैं जिसके थ्रू आप इसको ले सकते हैं अपनी डाइट में। पीस में यानी मटर में, बीन्स में यानी राजमा वगैरह में, इसके अलावा फ्रूट्स में, ओट मील में, लेंटिल्स में और होल ग्रेन्स में ये सॉल्युबल फाइबर बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। एक बहुत ही सस्ती सी और आम चीज़ है इसबगोल, अगर आप उसको लेना चाहते हैं तो उसमें भी बहुत ही ज़्यादा मात्रा में सॉल्युबल फाइबर पाया जाता है और ये बहुत ही ज़्यादा सस्ती चीज़ भी है, तो इसको आप डेली अपने रूटीन में ले सकते हैं। रात को सोते समय गर्म पानी से आप 1 या 2 चम्मच इसबगोल की भूसी या फिर साबुत इसबगोल भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
Last but not the least, exercise एक बहुत ही अच्छी चीज़ है आपके ब्लड कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए। एक्सरसाइज आप किसी भी फॉर्म में कर सकते हैं, चाहे वो एरोबिक एक्सरसाइज है, चाहे वो वॉकिंग है, जॉगिंग है, स्विमिंग है, वेट लिफ्टिंग है, वेट ट्रेनिंग है, योगा है, आप किसी भी तरह की एक्सरसाइज कर सकते हैं। इनफैक्ट अगर आप एक्सरसाइज नहीं कर सकते हैं, आपके पास टाइम नहीं है या कोई और प्रॉब्लम है, तो आप अपनी डेली रूटीन में अपनी एक्टिविटी को भी इंक्रीज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आपने दोपहर का खाना खाया, उसके बाद आप थोड़ा सा चल लीजिए, बजाय लिफ्ट के आप स्टेयर्स को यूज़ करिए, बजाय कार के और मोटरसाइकिल के आप पैदल जाइए मार्केट शॉपिंग करने के लिए, फ्रूट ख़रीदने के लिए। तो ये छोटी छोटी ऐसी चीज़ें हैं जिससे आप अपनी फिज़िकल एक्टिविटी को इंक्रीज़ कर सकते हैं और अपने कोलेस्ट्रॉल को घटा सकते हैं। मिनिमम 30 मिनट ब्रिस्क वॉक करने से या फिर मॉडरेट एक्टिविटी करने से आपका कोलेस्ट्रॉल घटता है, LDL घटता है और HDL बढ़ता है। अगर आप वेट ट्रेनिंग करते हैं या रेजिस्टेंस ट्रेनिंग करते हैं तो वो और भी ज़्यादा बेनिफिशियल है, बट उसके लिए ज़रूरत है कि अगर आपको कोई हार्ट प्रॉब्लम ऑलरेडी है तो पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लें। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज इस वीडियो से आपने कुछ नया ज़रूर सीखा होगा और ये वीडियो आपके किसी ना किसी काम ज़रूर आएगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को एक लाइक they दीजिए और इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो हमारे इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले टाइम में भी इस तरह की जितनी भी यूज़फुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं आपके लिए बनाऊँ वो आपको टाइम रहते देखने के लिए मिल जाएँ और उससे आप अपनी लाइफ को बेहतर तरीके से जी सकें। दोस्तों, इस टॉपिक से रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा आपके हर एक सवाल का जवाब देने की और हर एक क्वेरी को आंसर करने की। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हुए मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं, इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे एक बहुत ही बढ़िया सी नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए। Tata, bye bye and stay healthy hamesha.